Greenhouse effect and green houses. जिस तरह के स्टूडेंट्स हमने बात की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स पर, अब हम देखते हैं कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हमारे अर्थ सरफेस को किस तरह अफेक्ट करते हैं, यानी जो आउटर स्पेस से, सन से या बाकी जगहों से जो हमारे पास रेडिएशन आती है वो अर्थ सरफेस के ऊपर क्या इफेक्ट उनका होता है। सो फर्स्ट उनका इफेक्ट जानने के लिए यहाँ पर हमारे पास ज़रूरी है कि हम ग्रीन हाउस को समझ सके और इसका इफेक्ट क्या होता है और Green Houses हम किस तरह डिफाइन करते हैं। देखिए, जब हम बात करते हैं आउटर स्पेस की तो हम कहते हैं कि सन जो है एक्चुअली वो क्या है, वो हॉट गैसेस से मिलकर बना है, हॉट गैसेस से मिलकर बना है। अब ये सन क्या करता है, यहाँ से जो रेडिएशन निकलती है वो ऑल डायरेक्शन में जाती है, लेकिन कुछ पार्ट इसका जो है देखिए वो अर्थ की तरफ भी आता है। यानी यहाँ से अगर हम इसको ड्रा कर ले फॉर एग्जांपल यूं, अर्थ सन से रेडिएशन निकलती है, वहां पर प्रोड्यूस होती है, यहाँ पर आती है यूं अर्थ की तरफ, जो कि हमने येलो इस एरो से भी शो की है, ये आती है सन अर्थ की तरफ। अब हम जानते हैं कि अर्थ का जो सराउंडिंग प्लेस है वो मुख्तलिफ गैसेस से मिलकर बना है, यानी अर्थ के इर्द गिर्द बहुत सी हमारे पास गैसेस है जो कि कंबाइंड फॉर्म में पाई जाती है, और इन गैसेस को हम क्या कहते हैं, एटमॉस्फेयर कहते हैं, यानी इसको हम कहते हैं अर्थ का एटमॉस्फेयर। अब आप देखें अर्थ के इर्द गिर्द जिस तरह के हम फॉर एग्जांपल सांस लेते हैं तो ये हमारे पास यहाँ पर कौन सी गैस है, ऑक्सीजन है। इस तरह जब हम ऊपर जाते हैं तो मुख्तलिफ गैसेस पाई जाती हैं, nitrogen, methane, carbon dioxide etcetera. तो इन सारी गैसेस को कंबाइनली हम क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर कहते हैं इनको। अब चूंकि इस एटमॉस्फेयर ने अर्थ को जो है घेरा हुआ है, अर्थ के सराउंडिंग में सारे गैसेस पाई जाती है, ये अर्थ का एटमॉस्फेयर कहलाता है। तो अब जो रेडिएशन आती है सन से अर्थ की तरफ तो इस एटमॉस्फेयर से उनको पास होना पड़ेगा। यानी ये हमने शो किया हुआ, देखिए फॉर एग्जांपल ये जो इन्वेलप आपको शो हो रही है ये अर्थ का एटमॉस्फेयर है, अर्थ के इर्द गिर्द गैसेस हैं, एक बिल्कुल कवर सा बनाया हुआ है, अर्थ को कवर किया है। तो जब सन से ये रेडिएशन आएगी तो वो क्या करेंगे, वो इस एटमॉस्फेयर से पास होंगे, तब जो है अर्थ तक पहुंचेंगे। तो इसमें से ज्यादातर जो हमारे पास गैसेस है, सॉरी रेडिएशन है, वो अर्थ सरफेस तक, अर्थ सरफेस तक डायरेक्टली पहुंच जाते हैं, यानी सन से आते हैं, एटमॉस्फेयर से पास होते हैं और अर्थ सरफेस से स्ट्राइक करते हैं यहाँ पर यूं। तो इसमें जो है वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं, अर्थ सरफेस उनको जज़ब कर लेता है। और कुछ इसमें गैसेस, कुछ रेडिएशन ऐसी होती है जो कि इस सरफेस में जो गैसेस है मौजूद है उनमें जज़ब हो जाती है, यानी अर्थ तक डायरेक्टली नहीं पहुंचती, यहाँ पर जो है वो एब्जॉर्ब हो जाती है।
तो अगर आप देखें जो यहाँ पर अर्थ सरफेस तक पहुंच जाती है, अर्थ सरफेस क्या करती है, उनको री रेडिएट करती है। यानी यहाँ पर पहुंच गए, सन से निकलती है ये रेडिएशन, अर्थ तक पहुंच जाती है। देखिए यहाँ पर हमने येलो रे से शो किया हुआ है इसको, यानी अर्थ को पहुंच गई यहाँ पर, ये जज्ब हो गई यहाँ पर, और ये क्या करती है फिर अर्थ इसको वापस रेडिएट करती है। तो जब अर्थ इसको वापस रेडिएट करती है तो वो गैस, वो रेडिएशन भी जो है यहाँ पर इन गैसेस में एब्जॉर्ब हो जाती है, यानी इस एटमॉस्फेयर से वो बाहर नहीं निकलती, यहाँ पर यूं बाहर नहीं निकलती, बल्कि यहाँ पर जो गैसेस हैं उनमें एब्जॉर्ब हो जाती है, जज्ब हो जाती है ये रेडिएशंस। तो जब ये उसमें जज्ब हो जाती है तो ये क्या करती है, एटमॉस्फेयर की जो एनर्जी है उनको बढ़ा देती है, यानी एटमॉस्फेयर की जो थर्मल एनर्जी है उसको क्या कर लेती है, इंक्रीज कर लेती है। थर्मल एनर्जी का मतलब यहाँ पर हमारा है कि उसको हीट एनर्जी मिलती है। सो, अगर ये रेडिएशन एटमॉस्फेयर में एब्जॉर्ब हो रही है तो इसका मतलब ये है कि इस एटमॉस्फेयर का क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, और जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो एज ए रिजल्ट क्या होगा, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा। सो हम कहते हैं कि इस तरह के इफेक्ट को हम क्या कहते हैं, Greenhouse Effect. और जो गैसेस इस तरह का फिनोमिना उनकी वजह से होता है उन गैसेस को हम कहते हैं Greenhouse gases. यानी यहां पर हम जनरली उनके लिए नाम यूज कर लेंगे green, greenhouse gases, greenhouse gases. जिस तरह की हमने बात की कि इसमें जो मेजर पार्ट्स हैं वो वाटर वेपर्स के हैं, यानी पानी जो गैस फॉर्म में होता है ऊपर जाता है, उसके मॉलिक्यूल्स ज्यादातर एब्जॉर्ब कर लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड होता है, इसके साथ मीथेन होता है सी एच फोर जिसको हम कहते हैं, और एक हमारे पास ओ थ्री होता है, ऑक्सीजन, इसको हम ट्राई ऑक्सीजन कहते हैं, ये भी जो है इनको एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये कुछ ऐसी गैसेस हैं जो कि इन रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेती है और उस वजह से क्या होता है, इस एटमॉस्फेयर का और अर्थ का टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज हो जाता है। सो, अगर आप देखें यहाँ पर हमारे पास जो गैसेस हैं, जो वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन और ओ थ्री है, इनमें ये जो पहले दो है वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड, ये एक रेंज को जो है बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब कर लेती है, और जो मीथेन है और ओ थ्री है वो दूसरे रेंज को एब्जॉर्ब कर लेती है। तो हम कहते हैं कि मुख्तलिफ रेंज के जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होते हैं जिनकी वेवलेंथ मुख्तलिफ होती है वो मुख्तलिफ गैसेस में जो है वो एब्जॉर्ब होती है, लेकिन जो लार्जर पार्ट है वो इन दो की वजह से होता है, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। और चूंकि यहाँ पर जब ये जज्ब हो जाती है तो वो फिर उसको री रेडिएट करता है, तो इसीलिए वो वापस अर्थ की तरफ जो आ, जो है आते हैं। यानी फॉर एग्जांपल सन से आ गए, यहाँ पर एब्जॉर्ब हो गए, ये इसको री रेडिएट करता है, यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर एटमॉस्फेयर यानी वाटर वेपर्स या कार्बन डाइऑक्साइड उनको जज्ब कर लेते हैं और फिर वो उसको री रेडिएट करते हैं। जब वो री रेडिएट करते हैं तो वो ऑल डायरेक्शंस में होते हैं, यानी इस डायरेक्शन में भी होते हैं, इस डायरेक्शन में भी, यूं इस डायरेक्शन में भी, इस डायरेक्शन में भी। तो इसमें देखें बहुत सारे पार्ट्स इसका जो फ्रैक्शन है वो वापस अर्थ की तरफ आता है, तो अर्थ का जो सरफेस है वो क्या हो जाता है, वो हीट अप हो जाता है, यानी अर्थ का जो टेम्परेचर है वो इस वजह से बढ़ जाता है। तो इसको हम क्या कहते हैं, Greenhouse Effect इसको कहते हैं, जिसकी वजह से अर्थ का जो टेम्परेचर है वो बढ़ता है। और एक इसमें हमारे पास जो जिसको हम ओजोन कहते हैं, ओजोन यानी एक्चुअली ये ऑक्सीजन का जो हमारे पास ये फॉर्म है ओ थ्री का, टेट्रा ट्राई ऑक्सीजन का, ये एक लेयर बनाती है अर्थ के इर्द गिर्द, एक तह सी बना देती है। उसमें भी हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का एक रेंज जो है वो एब्जॉर्ब हो जाता है। सो उस लेयर को हम क्या कहते हैं, ओ थ्री, या उसको हम ओजोन कहते हैं, ओजोन लेयर कहते हैं। सो अगर ये ओजोन लेयर ना होता तो देखिए जो सन से जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आती वो डायरेक्टली हम तक, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आती वो डायरेक्टली यहाँ पर पहुंच जाती। सो अगर ये ओजोन लेयर जो है ये डिस्टर्ब हो जाए, फॉर एग्जांपल ये ओजोन लेयर है, सपोज ये ओजोन लेयर है, अब यहाँ पर जो वेव्स आ रही है ये इसमें एब्जॉर्ब हो रही है, लेकिन अगर ये ओजोन लेयर जो है ये डिस्टर्ब हो जाए तो फिर क्या होगा कि ये जो सन से जो रेडिएशन आ रही है ये डायरेक्टली अर्थ तक पहुंचेगी और अर्थ का जो टेम्परेचर है वो बढ़ेगा। सो आजकल हम देख रहे हैं कि जो पोल्यूशन प्रोड्यूस हो रहा है, जो इंडस्ट्रीज की वजह से या बाकी जितनी भी पोल्यूटेड चीजें हैं वो जो पोल्यूशन प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी वजह से ये ओजोन लेयर जो है ये डिस्टर्ब हो रहा है, यानी डैमेज हो रहा है। तो उसका रिजल्ट क्या है कि जो अर्थ के रेडिएशन है वो डायरेक्टली हम तक पहुंचती है, तो उस वजह से जो है अर्थ का टेम्परेचर और भी बढ़ रहा है। यानी जो एटमॉस्फेयर है वो एक्चुअली अर्थ को गर्म रखने में या उसका टेम्परेचर मेंटेन रखने में भी हेल्प करता है, लेकिन इसका टेम्परेचर बढ़ाने का काज भी है, इसका टेम्परेचर बढ़ता है। और इसका हम एक जो कंपैरिजन है वो मून के साथ कर सकते हैं। देखिए मून का जो, जो कि हम जानते हैं कि उसका एटमॉस्फेयर नहीं है, तो इसीलिए वहां पर जो सन रेडिएशन उस पर पड़ती है वो डायरेक्टली री रेडिएट होती है, और जब री रेडिएट होती है तो चूंकि उसका एटमॉस्फेयर नहीं है तो वो किसी भी जगह पर वो एब्जॉर्ब नहीं होती बल्कि वापस चली जाती है, तो इसीलिए वहां पर वो रेडिएशन रुकती नहीं है बल्कि आउटर स्पेस में वापस चली जाती है। सो मून का जो टेम्परेचर है वो कम रहता है। लेकिन अर्थ का चूंकि एटमॉस्फेयर है या बाकी प्लैनेट्स अगर हम देखें तो उनका चूंकि अपना एटमॉस्फेयर है उनके, तो उस वजह से उनके जो रेडिएशन आती है वो एब्जॉर्ब होती है और वहां पर उनको जो है उनका टेम्परेचर बढ़ता है। तो जो समरी है इसकी वो ये है कि आउटर स्पेस से रेडिएशन आती है, आउटर स्पेस से, और यहाँ पर मेन पार्ट यहाँ पर हमारे पास है सन का, वो आती है, वो अर्थ के साथ स्ट्राइक करती है, अर्थ के साथ स्ट्राइक करती है, फिर री रेडिएट होती है एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर में चली जाती है, यहाँ पर हम शो कर रहे हैं, और एटमॉस्फेयर में फिर जो है एब्जॉर्ब होती है और वो वापस उसको रेडिएट करती है टुवर्ड्स the earth. सो इस तरह हमारे पास जो है अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता है। तो ये थी सारी स्टोरी जिसमें हम ग्रीन हाउस और Greenhouse Effect को समझने की कोशिश करते हैं।